फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, घटना चक्र की जो ये purvavlokan की पूरी सीरीज़ है इसको हम लोग कवर अप कर रहे हैं। आज के इस वाले सेशन में हम लोग बात करेंगे किसकी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी की। अब देखिए, बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक्स है ये, क्योंकि इसके अंदर प्रीवियस ईयर में जो पूछे गए जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सारे क्वेश्चंस को कंपाइल करके दिया हुआ है और सारी चीज़ें आपको एक ही जगह मिल जाएंगी अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कवर अप करना चाहते हैं तो। अब ये previous year questions cover up करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि तकरीबन 30% के आसपास जो आपका पेपर रहता है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अंदर से ही कहीं ना कहीं से निकल के आपको मिल जाता है। सो इनको अगर आप कर लेंगे तो 30% तो आपकी तैयारी ऑलमोस्ट हो ही जाएगी। सो मेरे साथ बने रहिए। इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए CAREER MITRA को और इस पूरी सीरीज़ को आप एंजॉय करिए और अपना जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला पैटर्न, मतलब पूरा आपका सेक्शन है, उसको अच्छे से तैयार करिए। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने इस सेशन को। सो आज के इस वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे पृथ्वी शिखर सम्मेलन यानी कि रियो समिट की। देखिए, प्रीवियस जो वीडियोज़ हैं उनको देखने के लिए Playlist में जाइए और इससे पहले कई सारे चैप्टर्स आ चुके हैं तो उनको ज़रूर जाकर देखिए, ठीक है। सो आज के इस वाले सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं पृथ्वी शिखर सम्मेलन की, रियो समिट की। देखिए, प्रीवियस अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो Playlist में जाइए, हर एक वीडियो को वहां पर जाकर आप देख सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर जो पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ, अर्थ समिट हुई, इसका मेन पर्पस क्या था कि भैया क्लाइमेट चेंज हो रहा है। अब क्लाइमेट चेंज से जो है कैसे निपटना है, क्या कुछ उपाय करने हैं, इसके लिए दुनिया भर के जितने नेता थे उन्नीस सौ बानवे में ये रियो में बैठे और इसी को बोला जाता है पृथ्वी शिखर सम्मेलन, रियो समिट, ठीक है। अब रियो डी जेनेरियो ये एग्जैक्टली है कहाँ पर, ये है आपका ब्राज़ील में, जहाँ पर ये पूरा समिट जो है इसको आयोजित किया गया उन्नीस सौ बानवे में। अब इस समिट के बारे में आपको ये पॉइंट याद रखना है कि एक सौ बहत्तर देशों के जो रिप्रेजेंटेटिव थे ये यहाँ पर बैठे और इस पूरे सम्मेलन में इन लोगों ने शिरकत करी। रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन या फिर अर्थ समिट, ये संयुक्त राष्ट्र का पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था। चलो आगे, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो ये है कि इस वाले समिट में, ठीक है, रियो अर्थ समिट में जीईएफ यानी कि ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी, इसकी स्थापना करी गई। अब ये जो ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी है इसका काम क्या था? इसका काम ये था कि भैया जो भी संस्थाएं हैं, चाहे वो आपका यूएन, ट्रिपल, यूएनएफ ट्रिपल एस सी है या फिर जो मरुस्थलीकरण वाली है या फिर मिनमाता के लिए जो, जो पारे की रोकथाम के लिए एक पूरा कन्वेंशन है, तो उन सबको जो फाइनेंशियल असिस्टेंट देना है, ठीक है, मतलब उनको अगर पैसा चाहिए तो उसको फाइनेंस प्रोवाइड करा सके, इसके लिए जीईएफ का इस्टेब्लिशमेंट किया गया। अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है कि 18 संस्थाओं के साथ मिलकर एक सौ तिरासी देशों में वैश्विक पर्यावरण से संबंधित चुनौतियों से निपटने में सहायता करती है जीईएफ, और यह संकटग्रस्त पारिस्थितिकीय तंत्रों, स्थलीय और जलीय को संरक्षित करने में अपनी अहम भूमिका निभाता है।
U N F triple C इसके तहत अल्पविकसित देशों को एल डी एफ सी यानी कि जो आपका लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज फंड है उसको उपलब्ध कराने का काम भी कौन करता है? जी ई एफ करता है, ठीक है। तो जी ई एफ का काम आप समझ रहे हैं, मतलब फंड प्रोवाइड कराना भी है। और ये जो है इन देशों को उनके national adaptation programme of action यानी कि एन ए पी ए एस इसकी तैयारी और क्रियान्वयन में हेल्प करता है। 2001 की अगर हम बात करें तो 2001 का जो सी ओ पी सेवन हुआ, इसकी बैठक कहाँ पर हुई? मार्केश में आयोजित की गई। और इस बैठक से प्राप्त निर्देशों के अनुसार जो है विशिष्ट जलवायु परिवर्तन निधि यानी कि the special climate change fund S C C F इसकी स्थापना की गई। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये जो एस सी सी एफ है ये इसकी स्थापना कब करी गई? तो सी ओ पी सेवन में। अब सी ओ पी सेवन की बैठक कहाँ पर हुई? मार्केश में। तो आपको ये वाली चीज़ यहाँ पर याद रखनी है कि special climate change fund S C C F इसकी स्थापना कब हुई? सी ओ पी सेवन में हुई। अब सी ओ पी सेवन कब हुआ? 2001 में। कहाँ पर हुआ? मार्केश में। ये सारे पॉइंट इसके बारे में याद रखने हैं। ये जो निधि है ये अनुकूलन के साथ साथ विकासशील देश या फिर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इनको तकनीकी हस्तांतरण में भी सहायता करती है। उल्लेखनीय है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यू एन डी पी और यूनेप और जी ई एफ, ठीक है, और सॉरी विश्व बैंक, ये जो है ये सब जी ई एफ के साथ में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो यू एन डी पी की बात करें, यूनेप की बात करें या फिर हम वर्ल्ड बैंक की बात करें तो ये सारे के सारे जी ई एफ के साथ में जुड़े हुए हैं। वर्त इसके बाद आगे हम बात करते हैं, देखिए जी ई एफ यानी कि जो आपका ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी है, ये आपका convention on biological diversity C B D, United Nations framework convention on climate change यानी कि U N F triple C, United Nations convention to combat desertification यानी कि यू एन सी सी डी और Stockholm convention on persistence organic pollutant Stockholm, ठीक है। और इसके अलावा जो मिनमाता कन्वेंशन ऑन मरकरी है, इन सबको जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो प्रोवाइड करता है, ठीक है। जो वित्तीय क्रियाविधि है उसके रूप में ये काम करता है कौन? जी ई एफ। ये सारी चीज़ आपको इसके बारे में याद रखनी है। अब यहाँ पर बात होती है क्वेश्चंस की, आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि रियो डी जेनेरियो में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन ये क्या था? ये संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था, ये पर्यावरण एवं प्रदूषण सम्मेलन था, ये अंतर्राष्ट्रीय नई अर्थव्यवस्था थी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा सही होगा कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन था ये, जो रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में हुआ अर्थ समिट, ठीक है। इसको अभी हमने देखा भी है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा यानी कि जीईएफ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? पहला है कि यह जैव विविधता पर अभिसमय एवं जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में काम करता है, सही बात है। दूसरा है यह भूमंडलीय स्तर पर पर्यावरण के मुद्दों पर वैज्ञानिक अनुसंधान करता है। तीसरा स्टेटमेंट है यहाँ पर जिसमें बात करी गई है कि ये जो है आपका OECD के अधीन एक अभिसमय है, अभिकरण है, जो अल्प विकसित देशों को उनके पर्यावरण की सुरक्षा के विशिष्ट उद्देश्यों से प्रौद्योगिकी एवं निधियों का अंतरण सुकर बनाता है, ठीक है। और डी है आपका कि दोनों ए और बी। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन ए, सिर्फ ए जो होगा वो हमारा यहाँ पर आंसर होगा। सो अभी हमने इसको देखा भी है कि अर्थ समिट उन्नीस सौ बानवे, इसमें जीईएफ की स्थापना की गई और जीईएफ जो है आपका सीबीडी यानी कि जैव विविधता पर जो अभिसमय है यूएनएफ ट्रिपल सी और यूएनसीसीडी इत्यादि के लिए वित्तीय क्रियाविधि के रूप में कार्य करता है। तो इसमें एक यही क्वेश्चन था। इसके बाद एजेंडा 21, अब एजेंडा 21 की यहाँ पर हम बात करते हैं। अगला जो यहाँ पर ये दे रखा है इसके बारे में नोट्स, इनको एक बार देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें किसकी, ब्राज़ील की जो कैपिटल है रियो डी जनेरियो, यहाँ पर 1992 में पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया। इसी को अर्थ समिट या फिर पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहा जाता है। ये जो सम्मेलन है ये स्टॉकहोम सम्मेलन की 20वीं वर्षगांठ मनाने के लिए आयोजित किया गया था, ठीक है। यानी कि 1972 में जो स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था उसकी 20वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य पर रियो डी जनेरियो ब्राज़ील में एजेंडा 21, सॉरी जो आपका ये अर्थ समिट हुआ, इसको आयोजित करा गया। और इसमें सम्मिलित देशों में धारणीय विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए एक कार्यवाही योजना स्वीकृत की और इसी को बोला जाता है क्या, एजेंडा 21। समझ रहे हैं आप, इसको ज़रूर याद रखिएगा। अब एजेंडा 21 धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है और यह पारिस्थितिकी विनाश और जो आपका आर्थिक असमानता है इसको समाप्त करने पर बल देता है। सो सबसे पहले यहाँ पर ये छोटा सा डायग्राम है, इसको समझ लीजिए। स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ आपका, 1972 में। उसकी जो 20वीं वर्षगांठ थी उसी के उपलक्ष्य में रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में अर्थ समिट आयोजित करा गया उन्नीस सौ बानवे में। इसी में एक समझौता करा गया जिसको बोला जाता है आपका एजेंडा 21 और इसकी समीक्षा हर पाँचवें वर्ष पर की जाती है, ठीक है।
अब यहाँ पर इस छोटे से डायग्राम को देख लेते हैं। ये डायग्राम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, कई सारे फैक्ट्स हैं जो यहाँ पर आपके कवर अप होते हैं। पहली चीज़, स्टॉकहोम सम्मेलन, ये कब हुआ आपका? 1972 में। इसकी 20वीं वर्षगांठ मनाने के लिए अर्थ समिट का आयोजन करा गया उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में। ठीक है, अब यहीं पर एजेंडा 21 इसको एडॉप्ट किया गया और इसकी समीक्षा जो है पाँच साल बाद करी गई पृथ्वी सम्मेलन फाइव में। ठीक है, यानी कि 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि एजेंडा 21 के पार्ट क्या-क्या हैं। पहला पार्ट है जैविक विविधता का सर्वेक्षण और संकटग्रस्त जीवों का संरक्षण। दूसरा है विकासशील देशों में गरीबी निवारण और जनसंख्या नियंत्रण। तीसरा है पूंजी स्थानांतरण को उदार बनाने पर बल। और चौथा है सबको खाद्य, स्वच्छ जल और सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना। अब ये एजेंडा 21 से रिलेटेड क्या कुछ पूछा गया है, कैसे क्वेश्चंस आए थे, उनको देखते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर कि समाचारों में कभी-कभी देखने वाले एजेंडा 21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है कि यह धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है। दूसरा, 2002 में जोहान्सबर्ग में हुए धारणीय विकास पर शिखर सम्मेलन में इसकी उत्पत्ति हुई। तो दूसरा तो अभी आप समझ गए भैया गलत है। पहला वाला यहाँ पर स्टेटमेंट कैसा है, सही है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा कि केवल एक जो है वो यहाँ पर सही है। अब क्या कुछ इसके बारे में है एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। ठीक है, वैसे अभी हमने पढ़ा हुआ है लेकिन फिर भी एजेंडा 21 धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है। ब्राजील की कैपिटल रियो डी जेनेरियो में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया और इसे अर्थ समिट या पृथ्वी शिखर सम्मेलन में भी कहा जाता है और इसमें सम्मिलित देशों में धारणीय विकास के लिए एक कार्यवाही योजना स्वीकृत की गई जिसको एजेंडा 21 के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें कि ये जो अर्थ समिट था इसका आयोजन कहाँ पर हुआ, तो भैया रियो में हुआ था। ठीक है, इसके बाद अगला है आपका रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन। अगले टॉपिक को देखते हैं, यहाँ पर हम बात करेंगे रियो प्लस ट्वेंटी की। अब रियो प्लस ट्वेंटी का मतलब क्या है? रियो प्लस ट्वेंटी का मतलब है कि उन्नीस सौ बानवे में जो रियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन हुआ था उसके 20 साल बाद यानी कि 2012 में जो आयोजित करा गया इसी को बोला गया आपका रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन। अब यहाँ पर क्या कुछ हुआ इसको समझिए। सबसे पहले यहाँ पर ये देख लेते हैं, देखिए उन्नीस सौ बानवे में आयोजित हुआ पृथ्वी सम्मेलन, उसके पाँच साल बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विशेष बैठक का आयोजन करा गया जिसको बोला गया रियो प्लस फाइव या फिर पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव। इसके बाद ये जो बैठक थी, मतलब ये जो आपका उन्नीस सौ सत्तानवे में रियो प्लस फाइव इसको जो बुलाया गया, इसका मेन पर्पस ये था कि उन्नीस सौ बानवे में जो एजेंडा 21 इसको इसकी उत्पत्ति हुई थी तो उसका मूल्यांकन करना था, उसका इवेल्युएशन करना था कि भाई क्या कुछ उस पर काम हुआ, कितना कुछ हमने अचीव करा जो हमने टारगेट किया था। सो एजेंडा 21 के तहत जो पहली बैठक हुई उसमें उन सभी कारकों को सूचीबद्ध किया गया जिसे टिकाऊ विकास के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए महत्वपूर्ण माना जाता था। उल्लेखनीय है कि आपका रियो प्लस टेन का आयोजन जोहानिसबर्ग साउथ अफ्रीका में 2002 में किया गया और रियो प्लस ट्वेंटी की बात करें तो ये रियो में हुआ आपका कब? 2012 में। और रियो प्लस ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो अभी हमने इसके बारे में पहले ही बात करी थी कि ये जो धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का लघु नाम है, ये चीज़ यहाँ पर याद रखना है आपको, ठीक है। और ये सम्मेलन जो था जून 2012 में रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में संपन्न हुआ। अब इसका आयोजन क्यों किया गया था? क्योंकि जो दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे में रियो में हुआ था आपका अर्थ समिट, उसकी बीसवीं वर्षगांठ और 2002 में जोहानिसबर्ग में जो आयोजित हुआ था विश्व सतत विकास सम्मेलन, उसकी दसवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य पर इसको आयोजित किया गया। अब 2012 की अगर हम बात करें तो इसमें ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित करा गया प्लस ट्वेंटी। अब इसमें एक घोषणा पत्र जिसका शीर्षक क्या था, द फ्यूचर वी वांट, इसको जारी किया गया इस घोषणा पत्र को, ठीक है। और इस मसौदे में जनसंख्या नियंत्रण, गरीबी उन्मूलन, सतत विकास, सामाजिक समानता, ये सारे पहलुओं पर विचार किया गया। और इसी सम्मेलन में भारत में जो हरित अर्थव्यवस्था या फिर ग्रीन इकोनॉमी, इसको प्रोत्साहित करने पर भी बल दिया गया। अब हरित अर्थव्यवस्था में जो रुचि दिखाने वाले देश देश थे तो उनको समर्थन प्रदान करने के लिए सरकारों आदि से कार्रवाई का आह्वान किया गया। और इसी आह्वान के क्रम में संयुक्त राष्ट्र की प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया के फलस्वरूप partnership for action on green economy यानी कि पेज, इसका सृजन किया गया। सतत लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में कोई स्पष्ट रणनीति नहीं बनाई गई थी और इसके साथ किसी कानूनी बंधन की व्यवस्था नहीं की गई थी और इसी की वजह से जो इसका डिज़ायर्ड आउटकम होना था वो नहीं मिल पाया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं क्वेश्चन आंसर की। पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर है इसमें आपसे पूछा गया है कि आमतौर पर चर्चा में रहने वाला या फिर समाचारों में रहने वाला रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन क्या है। यह धारणीय विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। यह विश्व व्यापार संगठन की मंत्रिवर्गीय बैठक है या फिर ये जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी कि I P triple C, ठीक है, उसका सम्मेलन है या फिर ये जैव विविधता। देखिए पहली पहला ही वाला यहाँ पर सही है, एकदम आप सही समझ रहे हैं, ठीक है, समझ में तो आपको आ ही गया ये चीज़।
चलो अगले वाले की बात करें, यहाँ पर प्लस फाइव जो है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव, इसका आयोजन कहाँ पर, सॉरी कब किया गया? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया। ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पर हमारा सही होगा, न्यूयॉर्क में इसका आयोजन हुआ। अब ये जो रियो प्लस ट्वेंटी है, इसमें घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? अभी हमने देखा द फ्यूचर वी वांट, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर सही होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। इसमें आपसे पूछा गया है कि पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? अब ये वॉशिंगटन में हुआ था, रियो में हुआ था, जेनेवा में या फिर ब्यूनस आयर्स में। तो ये कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन सी यानी कि रियो में। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि हरित अर्थव्यवस्था पर कार्रवाई के लिए भागीदारी जो अपेक्षाकृत हरित एवं अधिक समावेशी अर्थव्यवस्था की ओर देशों के संक्रमण में सहायता देने के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक क्रियाविधि है, आब आविर्भूत हुई। अब ये कब मतलब प्रकाश में आई या फिर कब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ? तो ये जोहानिसबर्ग में 2002 में इसका जो था संधारणीय विकास के पृथ्वी शिखर सम्मेलन में इसका आविर्भूत हुआ, या फिर रियो डी जेनेरियो में 2012 में। तो ये अभी हमने देखा है कि भैया रियो वाला जो अर्थ समिट हुआ था प्लस ट्वेंटी वाला, तो इसमें इसको लेके आया गया था। तो ऑप्शन बी जो होगा वो यहाँ पर सही होगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। अच्छा, यहाँ पर देखिए अब ये विभिन्न संगठन एवं संस्थानों के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। तो इस वाले को हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चैनल पर बने रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए और देखते रहिए CAREER MITRA पर आने वाले इन सारे वीडियोस को। Thank you so much.